यूपे और उत्तराखन के खबरों के लिए विपे गंगा को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और अब हम बात कर लेते हैं MLC चुनाव की जैसे जैसे चुनाव नजदीकारा है BJP ने अपनी पूरी ताकत जोपती है इसको लेकर आज संगटन महामंत्री सुनील बंसल रादा मुहन सिंग वारणसी में चुनाव को लेकर बैठक करेंगे जबकि प्रदेश अध्यक्ष सुतंत्र देव सिंग मेराच और गाजियबाद में चुनाव को लेकर मिटिंग करेंगे संगटन महामंत्री और भाजपाप प्रदेश अध्यक्ष आज बैठक करने जा रहे है मल्सी चुनाव को लेकर वो रणनीती बनाएंगे बलराम कई जगों पर ये बैठक होने जा रही है संगटनात्मक तोर पर अगर देखा जाए तो किस तरह की रणनीती बनती दिख रही है मल्सी चुनाव को लेकर देखिए आस्था भारतिय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी हो चाहे कोई भी चुनाव हो वो सभी चुनाव को बड़ी गंभीरता से लेती है अभी उप चुनाव रहा बड़ी बड़ी पार्टीया जो नेशनल पार्टीया रही उनके सीर्ज के जो नेता थे वो चुनाव परचार में नहीं गए लेकिन भारतिय जंता पार्टी ने उप्चुनाव में में पूरे दमखम से चुनाव लड़ा और चुनाव परचार किया यहां तक कि मुख्यमंत्री खुद जनसभाओं में गए और वहां पर जा करके जनता से अफील की और यही वज़य है कि जो संगढात्मक पार्टी बिजेपी है और वो जन जन तक जाती है लोगों से अफील करती है और हर चुनाव में पढ़ चड़ कर हिस्सा लेती है और यही वज़य है कि चाहे जिला पंचायत का चुनाव हो चाहे लोग सभा का चुनाव हो बिजेपी किसी भी चुनाव को हलके में नहीं लेती है और यही वज़ा है कि पहली बार MLC सिछक सीड पर भी बिजेपी ने अपनी ताल ठोकी है तो कहीं न कहीं अब बिजेपी के जो नेता हैं जो प्रदेश अध्यच्छ हैं चाहे वो सुनील बंसल जी हो इसमयर सभी लोग उन जगों पे जा रहे हैं जहां पर MLC चुनाव हो रहे है। जो प्रतियासी हैं उनसे मिल रहे हैं जो कार करता है उनसे बैट के रणनीती तै कर रहे हैं कि आखिरकार जो मद्दाता है, उनके बीच में कैसे जाया जाएगा, वहां का जो छेत्रिय मुद्दा है, वो क्या है, चुनाओं में कौन सा ऐसा मुद्दा हो सकता है, जो हाभी हो सकता है, उसके लिए क्या रणनीती पार्टी तैयार करें, इन सभी बातों को लेकर के, जो प सबसे जागरूख है, और उन मुद्दों को, किस तरीकार जागरूख है, और उन मुद्दों को, किस तरीके से बीजेपी हैंडिल करें, वो कारकरताओं से जानकारी ली जाएगी, और उसके बात किसका काम किया जाएगा, बलराम, नितिन और शैलेश, आप तीनों का, बहुत बहुत शुक्रिया, चर्चा में शामिल होने के लिए, और आज की बड़ी खबरों पर आप करेंगे.